बेटी बारात के आने का वक्त हो गया है, उनम तयार हो गई? हाँ पापा, मगर डोली में बैठने के लिए नहीं, अर्थी में कलपना मेरे लाख समझाने के बावजूद भी वो शादी के लिए तयार नहीं है पापा राय बहादूर महंदर परताब डॉक्तर अनन्द, ये क्या? दॉले के सर पर सहरा नहीं? बारात कहाँ है, बाजूद की आवाज क्यों नहीं आ रही? मैं अंदर परताब, मैं अपने बेटे के सर पर किसी बेगुना की अर्थी से उठाएवे फूलों का सहरा नहीं बन सकता डॉक्तर अनन्द में बारात के बाजों के शौर में अपने दोस के घर से उठती वे मातन की आवाज हैं नहीं सुन सकता मैं डॉली में दुलहन की जगाओ उसके अर्मानों की लाश नही Cait ले जा सकता हूं तो नहीं में इतना खुथखर्ज हूं के अपने बेटे के खुशियों के लिए दो प्यार करने वाले दिनों का गत्र कर ढड़े ये तुम क्या कह रहे हो डक्टर अनंद मेरे दोस्त दरिंदे भी कभी अपने अउलाद का खून नहीं पीते मगर तुम तुम अपने दौलत के दातों से अपने अउलाद के अर्मानों का खुन पी रहे हो जूटे उसुलों और पुरानी रस्म रिवाज के पत्थरों में अपनी अउलाद को जिन्नत दफन कर रहे हो माबाप कभी अपनी अउलाद की बुराई नहीं चाहते मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ उसी में मेरी बेटी की भलाई है वले पुरे की आपको पहचान कहा है पापा आपको मेरी जिन्दगी बरबाद करके भी सबक नहीं मिला अब और कुछ बाकी रह गया हो तो अपने हाथ से पुनम को जहर दे दीचेगा तुम चुप रहो कल बना माफ कीजीगा अंकल दिलों के सौधे दौलत की तरह जुमें नहीं तौले जाते आपको अपना इरादा बदलना होगा दुनिया के हर चीज बदल सकती है मगर राएबाद और महिंद परजाब सिंग की जबान नहीं बदल सकती हम जबान दे कर मुकरते नहीं तुमारे बाप की तरह वादा खिलाफी नहीं करते हम पूछो पूछो अपने बाप से यहीं हमारे घर में तुमारे लिए हम से हमारे बेटी का हाथ बांगने आया था राज शादी से इंकार कर रहा है इसलिए कि इसके बाप का जमीर जिन्दा है वो वादा खिलाफी के ताने सुन सकता है मगर किसी बेगुना के खुन से अपने हाथ दी रंग सकता हमारे खुन से रंग सकते हो तो रंगो हमारी इज़त को निलाम करने से पहले तुम्हे हमारी अर्थी उठानी होगी अगर तुम यहाँ पर अमर की बारात लेकर ना आए तो हमारी खांदानी आन मट्डी में मिल जाएगी कौन सी आन की बात कर रहे हैं आप कौन सी आन वह यह आन जिसने मैं जिन्देगी के आखरी सांस तक इस तुफ़े को याद रखूंगा मगर महंदर परताब एक बात तुम भी याद रखलाँ बेटियां बेजबान होती हैं और बेजबानों की फर्यास से आकाश हिल जाता है